तो आप लोग काफ़ी लंबे टाइम से इंतज़ार कर रहे हैं कि आपके Redmi, Mi या Poco smartphone में miui 14 update मिलेगा और miui 14 update के साथ miui 14 super icon, super widgets का सपोर्ट मिलेगा। बट आज की इस वीडियो में हम आपको बताएं कि अगर आपके डिवाइस में miui 13 run कर रहा है और अगर आपको अपने डिवाइस में miui 14 super icon and super widgets को इंस्टॉल करना है वो भी बिना रूट के, ये वीडियो खास आपके लिए है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊं कि सिर्फ और सिर्फ दो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके miui 13 device में miui 14 super icon and super widgets को बहुत ईजी तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं। कैसे इंस्टॉल करना है ये जानने के लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखना होगा। चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। देखिए miui 14 super icon को इंस्टॉल करना बहुत ईजी और सिंपल है। सबसे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दो लिंक दिया है, जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे मेरे Telegram group के चैनल पे। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए। एंड यहाँ पे दो एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। इन दोनों एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको अपने डिवाइस के सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप एक MI account create कर लीजिए क्योंकि आपको यहाँ पे क्लाउड बैकअप लेना है। उसके बाद यहाँ पे अबाउट सेक्शन पे जाना है एंड यहाँ पे बैकअप एंड रिस्टोर पे क्लिक करना है। उसके बाद कंप्यूटर को सिलेक्ट कीजिए, बैकअप ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए एंड मोबाइल डिवाइस पे क्लिक कीजिए। एंड यहाँ पे बाय डिफॉल्ट बहुत सारा ऑप्शन सेट हो जाएगा, सभी को अनटिक कर दीजिए। एंड यहाँ पे अदर सिस्टम ऐप डेटा है, सिंपली यहाँ पे क्लिक कीजिए एंड इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ सिस्टम launcher को सिलेक्ट करना है एंड बैकअप पे क्लिक कर देना है। बैकअप डन हो जाएगा, फिनिश कीजिए। एंड अभी भी आपका काम यहाँ पे खत्म नहीं हुआ है। रिसेंट एप्लीकेशन को क्लोज कर दीजिए। अब आपको जाना है फाइल मैनेजर पे। आपने जो दो फाइल डाउनलोड किया है उसे आपको सिंपली ओपन करना है, जैसे कि मेरा Telegram group के अंदर है। एंड यहाँ पे सबसे पहले miui 14 system launcher को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे ओपन नहीं करना है, एक बार बैक आ जाइए और आपने जो और एक system launcher dot B A K file को डाउनलोड किया है उसे इस तरह से सेलेक्ट कीजिए एंड यहाँ पे कट या कॉपी कर लीजिए। सजेस्ट रहेगा कॉपी का। एंड miui folder पे जाना है एंड बैकअप पे जाना है, ऑल बैकअप। एंड आपने जो बैकअप लिया है उसके अंदर भी आपको सेम फाइल देखने को मिलेगा। सिंपली आपको पेस्ट करना है, रिप्लेस के लिए बोलेगा तो ओके कर दीजिए। यहाँ पे रिप्लेस हो गया। अब आपको वापस से रिसेंट एप्लीकेशन को यहाँ पे इस तरह से क्लोज कर देना है। वापस से आपको सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद about section, backup and restore, फिर से कंप्यूटर एंड यहाँ पे आपकी बार रिस्टोर पे सेलेक्ट करना है, मोबाइल पे जाना है। आपने जो बैकअप लिया है जिस टाइम पे वो सेलेक्ट हो जाएगा, सेलेक्ट कीजिए एंड रिस्टोर पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ा सा टाइम लेता है रिस्टोर होने में। जैसे रिस्टोर हो गया फिनिश पे क्लिक कीजिए, होम प्रेस कीजिए। होम प्रेस करेंगे तो रिफ्रेश लेगा एंड फर्स्ट टाइम आपको कोई भी वुडेज वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। पिन जूम आउट कीजिए, सेटिंग पे जाइए, मोर के ऑप्शन पे जाना है। सबसे पहले यहाँ पे होम स्क्रीन सेटअप से विद ऐप ड्रॉ रहेगा, इसे आपको क्लासिक एंड डिफॉल्ट पे लाना है। बैक कीजिए। अब आप देख सकते हैं आपके डिवाइस में miui 14 super widget super icon का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि परफेक्टली वर्क कर रहा है विदाउट एनी एरर। और नीचे आपको कुछ एप्लीकेशन ऐड करना पड़ेगा जो भी आपका फेवरेट एप्लीकेशन है। तो इस तरह से आप अपने Redmi and Mi series के स्मार्टफोन में MIUI 14 super icon and super widgets को इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड इस प्रोसेस में आपको डिवाइस रूट करने की भी जरूरत नहीं है। तो चलिए अब बात करते हैं कि कैसा आप इसे इंस्टॉल करेंगे। मतलब कि मान लीजिए आप इसे इंस्टॉल कर लिया और कभी-कभी कुछ बग देखने को मिल रहा है या कुछ चलते चलते स्टक हो जा रहा है, इस प्रॉब्लम को कैसे आप फिक्स करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको सेटिंग पे जाना है, ऐप्स पे जाना है, मैनेज एप्लीकेशन पे जाना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ पे शो सिस्टम एप्लीकेशन कर देना है। सर्च बार में आपको टाइप कर देना है सिस्टम launcher, एप्लीकेशन मिल जाएगा। सिंपली क्लियर डेटा पे कर देना है, क्लियर ऑल एंड यहाँ पे अनइंस्टॉल अपडेट पे क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद आप होम प्रेस कीजिए। बाय डिफॉल्ट जैसे आपका सिस्टम launcher रन कर रहा था वैसे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं। तो ये था आज के इस वीडियो में कि कैसे आप MIUI 14 super icon and super widgets को अपने मी एंड रेडमी स्मार्टफोन में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना है। आगे और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पर्सनली कोई हेल्प चाहिए तो Telegram group को ज्वाइन कीजिए एंड इंस्टा में फॉलो जरूर कर लीजिएगा। Thank you.